वहीं कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र में हो रहे उपचुनाव के लिए कांग्रेस के प्रत्याशी विवेक शर्मा ने आज नामांकन पत्र दाखिल करने से पहले शक्ति प्रदर्शन किया और समूर कला से लेकर बंगाणा तक एक रैली निकाली। नामांकन दाखिल करते वक्त उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री और विधानसभा उपचुनाव प्रभारी और विधायक भवानी सिंह पठानिया भी मौजूद रहे। इस दौरान मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि ये विधानसभा उपचुनाव विशेष परिस्थितियों में हो रहे हैं, जहां कांग्रेस की टिकट पर चुनकर आए छह लोगों ने जनता को फिर से चुनाव में झोंकने का काम किया है। उन्होंने कहा कि इस उपचुनाव से जनता भारी मुसीबत में फंसी है, लेकिन अब जनता उन सभी छह लोगों को माफ करने के मूड में नहीं है। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि सभी छह विधानसभा क्षेत्रों में कांग्रेस के पक्ष में जबरदस्त लहर चल रही है। मुकेश अग्निहोत्री ने निर्दलीय विधायकों पर निशाना साधते हुए कहा कि एक बार विधायक चुना जाना आसान नहीं है, लेकिन अब इस्तीफा देकर दोबारा जनता की अदालत में जाने को आतुर बैठे निर्दलीय विधायकों को भी जनता विधानसभा की दहलीज पार नहीं करने देगी।
के खिलाफ आक्रोश है और ये जो छह सीटें हैं, छह की छह सीटें हम कैप्चर करने जा रहे हैं, इंक्लूडिंग कुटलैहड़ कॉन्स्टिट्यूंसी। लोगों में बहुत उत्साह है। हिमाचल के लोगों ने इस बात को पसंद नहीं किया है कि आप जो है दल बदल करें और दल बदल के खिलाफ ये एक निर्णायक चुनाव है। हिमाचल प्रदेश में दल बदल के खिलाफ ये निर्णायक फैसला हिमाचल प्रदेश की जनता देने जा रही है।
वहीं कांग्रेस के प्रत्याशी विवेक शर्मा ने बताया कि 32 साल बाद 14 महीने पहले जिस जोश के साथ जनता ने कांग्रेस को वोट किया था, वही जोश अभी बरकरार है। उन्होंने कहा कि विधानसभा क्षेत्र के युवाओं को रोजगार दिलाना उनके प्रमुख चुनावी उनका मुद्दा है और वो इसी वादे को लेकर जनता के बीच उतरे हैं। उन्होंने कहा कि चुनाव जीतने के बाद यहां के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए पर्यटन की दृष्टि से विधानसभा क्षेत्र को आगे बढ़ाना उनकी प्राथमिकता रहेगी। विवेक शर्मा ने कहा कि पूर्व विधायक ने जनता के साथ लगातार झूठ बोला, लेकिन अब जनता हर रोज उनसे ये सवाल पूछेगी कि पिछले चौदह महीनों में उन्होंने कितनी बार विधानसभा के पटल पर विधानसभा क्षेत्र की आवाज उठाई। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री पर लगाए गए आरोप पूरी तरह झूठ का पुलिंदा है और चार जून को इसका भी पटाक्षेप होने वाला है।
कह भी दिया कि अब आने वाले समय में हम रोज का एक सवाल जो है वो पूर्व विधायक से पूछेंगे कि चौदह महीने में कुटलैहड़ की कौन सी समस्या जो है वो आपने विधानसभा के पटल के ऊपर रखी, जिसको जो आप बात करते हैं कि हम मुख्यमंत्री ने आपके काम नहीं किए, मगर एक भी समस्या इस बात को बताएं कि उन्होंने कुटलैहड़ के लोगों के लिए कौन सी समस्या जो है वो विधानसभा सेशन में जाके रखी कि कुटलैहड़ में ये समस्या जो है चल रही है और आप इसका निवारण करें।